जनपद में विधान सभा चुनाओ के लिए 3 मार्च को होने वाले मतदान के लिए पुलिस प्रसासन की तैयारी पूरी हुई जिसके संबंध में SSP डॉक्टर विपिन ताडा ने बताया कि जनपद में 3 मार्च को होने वाले मतदान के लिए तैयारी पूरी है तता चुनाओ को संपन कराने के लिए बाहरी जनपत से फोर्स मिला है और जनपत से बाहर गई फोर्स भी वापस आ गई है जिनको अलग-अलग जगहों पर रुखने की विवस्था की गई है और ब्रीफिंग की जा रही है उन्होंने कहा कि भारत सरकार के द्वारा केंद्रे सुरक्षाबल की 130 कंपनी मिली है जिनको बूथोव मोबाइल टीम के साथ ड्यूटी पर लगाये गया है तथा हर विधान सभा में 9 केंद्रे सुरक्षाबल की पार्टियां होंगी जो लगातार विधान सभा में ब्रमड करे इसके अलावा सेक्टर मजिस्टरेट, जोनल मजिस्टरेट, मोबाईल टीम के साथ रहेंगे और लगातार छेतर का प्रमड करेंगे तथा जिलास्तर पर कंट्रोल रूम व화 थानास्तर भी कंट्रोल रूम बनाये गया है जिससे कि अगर कोई गटना घर्टित हो तो तुरन सु अवस्था बनाए रखने के लिए पाबंद किया गया तथा आपराधिक तत्वों के खिलाब भी लगातार कारवाई की जा रही है। साथ ही हमें 130 कंपनी ये सेंट्रल पैरा मिलेटरी फोर्सिस की मिली हैं जिनकों की बूत पे और मोबाईल ड्यूटी में लगाया जाएगा। और यदि किसी ने गड़बरी फैलाने की प्रयास किया तो उनके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी। 30,000 लोगों को रेड कार्ड माटे गए हैं और 50,000 लोगों को शांतिवस्ता कायम रखने के लिए पाबंद किया गया है। साथ ही जो आपरादिक तत्व हैं उनके खिलाफ भी कारवाई लगतार की जा रही है और चुनाव को सकुषल, शांतिपूरवक और निस्पक शुरूप से संपन करवाया जाएगा।